अभी आपने लड़कियों की बात ने तो सुनी जवेरिया ने भी आपके सामने जो कुछ भी कहा लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जो कि एक बहुत इंपॉर्टन डोल प्ले कर रहे हैं जैसा कि कहा जाता है कि एजुकेशन किसी भी कौम के लिए सबसे ज़्यादा बेसिक चीज़ है फंडमेंटल चीज़ है जिसकी वज़ा से पिलर्स जो है वो खड़े होते हैं और फिर कोई भी कौम आगे एकसेल करती है आगे तरक्की करती है खवातीन के हवाले से अगर हम बा प्रफेशनल में बहुत आगे है और सबसे बड़ी बात है कि वो एक ऐसी चीज़ चला रही है इस मुल्क में रहते हुए जिससे हम कहते हैं एक रुपिया स्कूल वो क्या है उसके बारे में उन्हीं से जानना चाहूंगा बहुत ही मज़िदार सी चीज़ है और बहुत प्रफेशनल में लेकिन वो कर रही है कमस कम कोई तो कर रहा है और अब क्या कहें यह कहां से आइडिया है आपको और क्यों मूड हुआ पाकिसान के लिए कुछ करने का देखें यह तो हर वक्त जो जो आदमें खुद पढ़ लिख जाता है यह तो महसूस करता है कि सब को अगर हम खवतीन हैं तो हम तो सारे बच्चों को पढ़े लिखे देखना चाहती है ना तो वो तो खाहिश है वो मेरी नहीं वो इनकी इनकी सब की होगी लेकिन कोई हिम्मत करके थोड़ा सा कर भी ले कॉंट्रिबूशन कर ले उस पे मैंने थोड़ा सा कदम उठा लिया मसल तो अगर कम फीस हो और सकूल बनाजा तो जो लोग परहाना चाहते हैं अपने बच्चों को खाना तो दे रहे हैं लेकिन फीस नहीं दे सकते तो उनके लिए गर ऐसा सकूल बना जाए जिसमें के फीस कम हो तो कम से कम कुछ लोग तो पढ़ ही जाएंगे जब वो स्कूल खोला गया तो मुझे यह महसूस हुआ कि बच्चों को जरूरी नहीं है कि हम सिर्फ डॉक्टर एंजिनियर और उस पर बनाए हमारे यहां हुनर की इतनी जादा जरूरत है हर लेवल पर जरूरत होती है तो मैंने एक आइडिया उसमें फ्लोट किया था स्कूल में कि जब तक जिन बच्चों को सिर्फ पढ़ने का शौक नहीं है वो तो काम सीखें लेकिन थोड़ा पढ़ भी लें लेकिन जो पढ़ना चाहते हैं वो फिर मेट्रिक पर उसके बाद आगे हैं उसमें फिर हमने फोर ठीक है और जिसे पढ़ना है वो मेट्रिक के बाद कॉलिज में अड्मिशन ले और पढ़ाई करें दूसरे डिमेंशन यह है कि हमारी हैं बारा साल का बच्चा पंदरा साल का बच्चा वो माबाब पढ़ाना चाहरे हैं लेकिन मकान शिफ्ट हुआ यह नौकरी शिफ्ट और तीन साल में वो रेगिलर क्लासे में उनके साथ आगे पर तीसरा डायमेंशन यह बनाना पड़ा कि जब तक हम पैरंस के साथ बात नहीं करेंगे पढ़ाना किस तरह जरूरी है कि तरवियत जो हम कर रहे हैं उसको कॉंटिन्यू कैसे करना आपने पढ़ाना नहीं लेकिन कम से कम इने वो करने तो दें जो हम उने सिखा के भेज़े रहे हैं तो उसके लिए पैरंस को जो बुला गया तो उने पढ़ना लिखना ही नहीं आता था ये बताना ही नहीं आता था कि बच्चे की पैदाईश कब हुई है आपको पता है आमों का सीजन था ऐसी बात है सुन में जिम्मधारी है कि वो एक को पढ़ाईंगे अगर उनों नहीं पढ़ाया एक साल में एक ना खानदा को खानदा नहीं किया तो उन्हें हम अगले साल अगली जमात में नहीं भेजेंगे तो ये उनकी जिम्मधारी लगाई है पोथ डामेंशन की तरफ आते हैं वो क्या पोथ डामेंशन ये ठीके चूंकि मैंने ये फैसला किया था कि स्कूल शेहर से बाहर बनाना है शेहर में गलाजमत भी मिल जाती है तो वो कहीं ने कहीं प्राइवे भी पढ़ा लेते हैं लेकिन मैं शेहर से बाहर ऐसी जगह स्कूल खोलूं जहां स्कूल होता नहीं है तो जब दूर इस्कूल कहुला तो वहां टीचर्स को भी तो एक्प्पट करना था ना और मैंने इसका तरीका भी यही रखा था कि मुझे वही की लड़कियां लेनी है, उन्हीं को इतालिम दिलवानी है, उन्हीं से स्कूल खुलवाना है, ताकि ट्रांसपोर्ट का एशू जो है, वो खतम, बिलकुल, नहीं ट्रांसपोर्ट का नहीं, एक तो इलाखे, भई उनको कैसे एजुकेट करेंगे हम, जब तक हम उन लड़कियों को नहीं पढ़ाएंगे, आगे वो जिन्दगी पर पढ़ाती रहें, उन्से लोगों, यानि वो सेल्फ सफिशन्ट हो जाए ना, बाहर से जो टीचर्स जाते हैं, पैसे भी लेते हैं, और ये कैसे करते हैं, ये लो कैसे इनकी उमर ना जाया हो जाएंगे, तो उन्हीं बच्चियों को अन जोब रखा और उनको पढ़े का लोन दिया, उन्ज़ॉब पढ़ाया, यानि सुभा अगर वो कॉलेज आरही हैं तो शाम में स्कूल में पढ़ा रही हैं ये शाम में पढ़ा रही हैं, ये शाम में अब मैं आपका शुक्रिया दा करना चाहूंगा पूरे पाकिस्तान की तरफ से और हमारी हुकूमत की भी तरफ से मैं करी देता हूं किया नहीं हुआ अभी तरफ तो बड़ी-बड़ी महरबानी आपकी कि आप इस मुल्क के लिए कुछ कर रही हैं और आप ऐसे ही कुछ करती भी रहें जब-जब आपको मेरे शो की जरुवत पड़े किसी भी चीज को अड्रेस करने के लिए मैं हमेशा हाजिर हूँ, हम जी भी हमेशा हाजिर रहेगा जितना भी हम अपनी हैसियत में कर सके मेरे पास यहाँ पर कुछ giveaway है मौसम्भी भाए हुमा की तरफ से हमारी जितनी भी ये Achievers हैं क्योंकर एक औरत ही, एक औरत का दुख समझ सकती है लेकिन ahaha- मौसम्भीभाय हुमा की तरफ से ये हमारे जितने भी guests हैं उनके लिए एक छोटा सा तौफ़ा हमारे लिए आपा प्रीज आपको कभी पूसरों में डिजाइन भी पहन लियता है ये लिजे सब्सक्राइब और जब तक कि हम ये मज़दार सी चीज कर रहे हैं आपको इनकी कलेक्शन के आपको एक छोड़ास बाताज की ये लिए। आपके पास भी आओंगा नोट मेरे क्या करें की सिंदगी में आगे बहुत कुछ करने का रादा है लेकिन अभी मतब बाल्दा कहती है कि आपने हिप्स कर लिया है तो आलमा कोर्स करें और इसके इलावा दूसरे बच्छों को तालीम दें बहुत सारे लोग ऐसे हें कि उनके यह नहीं पता है कि कुरान पार क्या है या ज़rika आम तालीम है कि स्कूल रगारा बहुत पता है बिलकुल और ये तालीम सबसे ज़्यादा जरूरी है और अगर आप हाफिज कुरान हैं तो अब आप पर ये आपका फर्ज भी बनता है कि आप कुरान की तालीम को सही तरीके से लोगों तक पहुँचाएं क्योंकि ये बहुत बड़ी रिस्पॉंसिबिलिटी है आप पे ये भी झांडा इंबनें चाहते हैं कि अज़ या डॉक्टर रॉफीना होती या इनकी तरह स्कूल बनाती पर नापा की तरह या सभा की तरह कमाल है जी बिल्कुल दिल में जोश है कि बिल्कुल इनी की तरह बने हम भी आगे जाके क्या बा? अच्छी रटकिया हिए। आगे बढ़तेजी आपकी तरफ सोच लिया हुगा इतनी देर में तो नहीं सोजा तो कुछ भी नहीं है क्या? सोजा तो कुछ भी नहीं है फिर भी कुछ तो जहन में होगा कि आगे बढ़के मैंने कुछ करना है जिन्दगी बे? जी बहुत कुछ करना है और कर भी रही हूं ने भी Qumrani की तालिम दे रही हूं बच्छों को मार्शालिय। और इस्पूल में भी पढ़ा आगे। कि हमी अभू के दुआउं से और भी बच्छों को तालीम देनी आगे। बिल्कुल, बहुत जबसे बहुत ही अच्छी बात किया आपने, सब को बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूँगा आप सब का क्या आप सब लोग यहां पर आए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसी तरह पाकिसान का नाम रोशन करते रहें और अच्छे-च्छे काम करते रहें और आप मुझे बहुत गुस्से से देख नहीं, डॉक्टर अपिना कारियत से रहें।